हाँ तो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने channel class with unique identity में। दोस्तों, धार्मिक आंदोलन में हम बौद्ध जी के बारे में पढ़ चुके थे, आज हम जैन धर्म के बारे में बात करते हैं। दोस्तों, इसकी पीडीएफ मैं आपको अच्छी हैंड राइटिंग में उपलब्ध करा दूंगा, ठीक है दोस्तों। आइए आज देखते हैं। सबसे पहले देखिए, तीर्थंकर शब्द क्या होता है। जैन धर्म में प्रमुख व्यक्तियों को कहा जाता है तीर्थंकर। जैन धर्म में 24 तीर्थंकर होते हैं। प्रथम तीर्थंकर आप देख पा रहे हैं यहाँ पे आदिनाथ हैं। आदिनाथ को ही ऋषभ देव कहा जाता था। द्वितीय तीर्थंकर अजीतनाथ थे और बीच के इम्पोर्टेंट नहीं है, प्रथम द्वितीय याद करते हैं और फिर तृतीय मतलब और फिर बाईसवें देखते हैं। बाईसवें तीर्थंकर अरिष्ट नैमी हैं, जिन्हें नैमीनाथ भी कहा जाता है। तेईसवें पार्श्वनाथ हैं और चौबीसवें महावीर स्वामी हैं। पार्श्वनाथ और महावीर स्वामी जी के बारे में हमें प्रमाण मिलता है। आइए देखते हैं, आदिनाथ जी का जन्म स्थान अयोध्या माना जाता है। आदिनाथ अजीतनाथ जी अजीतनाथ जी के नाम का उल्लेख यजुर्वेद में भी मिलता है। अरिष्टनेमि जी को वासुदेव श्री कृष्ण के समकालीन कहा जाता है। पार्श्वनाथ जी काशी नरेश अश्वसेन के पुत्र हैं। जैन धर्म के वास्तविक संस्थापक महावीर स्वामी को माना जाता है। अगर हम बात करें जैन धर्म का वास्तविक संस्थापक कौन था, तो जैन धर्म का वास्तविक संस्थापक महावीर स्वामी जी को माना जाता है। पार्श्वनाथ के अनुयायी या शिष्यों को निग्रंथ कहा जाता था। निग्रंथ यानी जो बंधन से रहित हो। गृहस्थ जीवन यापन करने वाले व्यक्तियों के लिए अणु अणुव्रतों का उल्लेख था। जो गृह त्याग करके जैन धर्म अपनाते थे उन्हें पंच महाव्रतों का उल्लेख मिलता था तथा उन्हें श्रावक तथा श्राविका कहते थे। ठीक है, जो जैन धर्म में जो गृह त्याग करके जैन धर्म अपनाते थे उन्हें श्रावक तथा श्राविका कहते थे। और बौद्ध धर्म में जो ओ, मतलब घर त्याग करके गृह त्याग करके बौद्ध धर्म अपनाते थे उन्हें उपासक तथा उपासिका और भिक्षुणी भिक्षुक तथा भिक्षुणी कहते थे और उपासक उपासिका गृहस्थ जीवन यापन करने वाले कहते थे। पार्श्वनाथ ने चार अणुव्रत बताए जैन धर्म में। पार्श्वनाथ ने चार अणुव्रत बताए जैन धर्म में: सत्य, अहिंसा, अस्तेय, अपरिग्रह। वर्तमान में पंच महाव्रतों का उल्लेख मिलता है: सत्य, अहिंसा, अस्तेय, अपरिग्रह तथा ब्रह्मचर्य। पांचवा महा महावीर स्वामी ने ब्रह्मचर्य को जोड़ा था। महावीर स्वामी जी की जीवनी के बारे में अब हम बात कर लेते हैं। महावीर स्वामी जी का जन्म पाँच सौ निन्यानवे ईसा पूर्व में वैशाली के निकट कुंड ग्राम में हुआ था। पिता का नाम सिद्धार्थ था, जो कि क्षत्रप वंश के थे। माता त्रिशला लिच्छवी वंश की थी, चेटक की बहन थी। पत्नी का नाम यशोदा था और पुत्री का नाम प्रियदर्शना था। कहीं कहीं अड़ुज्जा भी लिखा मिलता है।
तीस वर्ष की आयु में महावीर स्वामी ने अपने बड़े भाई नंदी वर्मन से आज्ञा लेके ज्ञान प्राप्त के लिए गृह त्याग किया। ज्ञान की प्राप्ति जैन धर्म में कैवल्य की प्राप्ति कहलाती थी, यानी जैन धर्म में अगर आपको ज्ञान प्राप्त हो जाता था तो आपको कैवल्य की प्राप्ति कहलाती थी। कि महावीर स्वामी को कैवल्य की प्राप्ति जाम्भिक ग्राम में हुई थी। जाम्भिक ग्राम ऋजुपालिका नदी के किनारे शाल वृक्ष के नीचे ये इनको महावीर स्वामी जी को ज्ञान प्राप्त हुआ। महावीर स्वामी जी को ऋजुपालिका नदी के किनारे साल वृक्ष के नीचे ज्ञान प्राप्त हुआ। ज्ञान प्राप्ति के समय ए, मतलब इन्होंने 12 वर्ष तक की तपस्या की। 12 वर्ष की तपस्या करने के पश्चात इनकी उम्र 42 वर्ष हो गई थी। इन्होंने 30 वर्ष की आयु में अपना गृह त्याग किया था। गृह त्याग करने के बाद यानी 12 साल बाद 42 साल वर्ष में बयालीस वर्ष की आयु में इन्हें ज्ञान प्राप्त हुआ था। इन, इनका प्रचलित नाम, जब महावीर जी का प्रचलित नाम क्या क्या है उसके बारे में जान लेते हैं। महावीर सभी मौसमों में सभी मौसमों का शरीर में, में विभिन्न प्रकार की यातनाएँ झेलने के कारण इनका नाम महावीर पड़ गया, क्योंकि ये विचलित नहीं हुए थे। जिन्न इसलिए कहलाए, इंद्रियों पर नियंत्रण के कारण इन्हें जिन्न बोला जाने लगा। केवलिन इसलिए कहलाए क्योंकि इन्हें केवल्य की प्राप्ति हो गई थी। निग्रंथ इसलिए कहलाए सभी प्रकार के बंधनों से मुक्त हो गए थे। अरहत इसलिए कहलाए योग्यतम पुरुष होने के कारण इन्हें अरहत कहलाए। इन्होंने प्राकृतिक भाषा में अपने सारे उपदेश दिए, जहां बौद्ध धर्म के संस्थापक अपनी उपदेश पाली भाषा में दिया, वहीं जय महावीर जी ने अपनी उपदेश प्राकृतिक भाषा में दिया। जैन धर्म के त्रिरत्न सम्यक ज्ञान, सम्यक दर्शन, सम्यक चरित्र। सम्यक का अर्थ सही होता है। गणधर शब्द का अर्थ जान लेते हैं क्या होता है। गणधर शब्द का अर्थ महावीर स्वामी के शिष्यों को कहा जाता था गणधर। महावीर स्वामी के परम जो गणधर था उसका नाम सुधर्मन था। प्रमुख उनका वो था गणधर। श्रावक तथा श्राविकाएं शब्द क्या है देख लीजिए। गृहस्थ जीवन यापन करने वाले को श्रावक तथा श्राविकाएं कहते हैं। श्रावक तथा श्राविकाएं किसे कहते हैं? श्रावक तथा श्राविकाएं गृहस्थ जीवन यापन करने वाले कहते हैं। भिक्षु तथा भिक्षुणु गृह त्याग करके जैन धर्म अपनाने वाले को कहते हैं। वसादी जैन मठों को वसादी कहा जाता था। आनंद, अनंत चतुष्टय किसे कहा जाता था? अनंत चतुष्टय मोक्ष को कहा जाता था। साहित्य, जैन साहित्य को आगम साहित्य के नाम से जाना जाता था और बौद्ध साहित्य को सुत्त पिटक, विनय पिटक और अभिधम्म पिटक कहा जाता था। केवल का अर्थ होता है सर्वोच्च ज्ञान। केवल का अर्थ क्या होता है? सर्वोच्च ज्ञान।
जैन दर्शन के बारे में बात करते हैं, कर्म बंधन, यानी जितने भी जीव हैं, इस पृथ्वी पे जितने भी जीव हैं, वो कर्म से बंधे हुए हैं। आश्रव, कर्म का जीव की ओर प्रवाह होना ही आश्रव कहलाता है। संवर, कर्म का जीव की ओर प्रवाह रुकना ही असंवर कहलाता है। जब कर्म का जीव की ओर प्रवाह रुकना संवर कहलाएगा मतलब जब कर्म जीव की ओर प्रवाह होने से रुकने लगे तो संवर हो जाएगा निर्जरा। कर्म का जीव से अलग होना क्या कहलाएगा? निर्जरा कहलाएगा, जिसे ज़ीरो कर्म कहा जा सकता है। मोक्ष, जन्म मरण के चक्र से मुक्ति को मोक्ष कहा जाता है। संलेखना जैन धर्म से संबंधित है, जिसमें उपवास द्वारा शरीर त्यागा जाता है, जिसमें उपवास द्वारा शरीर त्यागा जाता है। जैन धर्म दो भागों में विभाजित है, समया और तेरापंथी। समया आगे जाकर दिगंबर हो गया तथा तेरापंथी श्वेतांबर हो गया। दिगंबर दिग्धन अंबर दिशा प्लस अंबर नग्न अवस्था में रहते हैं। दिगंबर और श्वेतांबर श्वेत वस्त्र धारण किए हुए रहते हैं। दिगंबर रूढ़िवादी होते हैं जो बौद्ध धर्म को महावीर जी की तरह ही एज एज it is धारण किए करते हैं। जैसे महावीर स्वामी ने जैसा जैन धर्म के बारे में उपदेश दिया था, जैसे उन्होंने नियम कानून बनाए थे, दिगंबर वैसा ही जैन धर्म को अपनाए हैं। श्वेतांबर परिवर्तनवादी थे, महावीर स्वामी की ही पूजा करने लगे थे और महावीर स्वामी को ही ईश्वर मानने लगे थे। दोस्तों, आज के लिए इतना बहुत है दोस्तों। अब नेक्स्ट वीडियो में हम थोड़ी अलग बात करेंगे।